अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Paneer Makhni Handi की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बन के तैयार होती है। रिसेंटली मैंने इसे चिकन में बना के आपके साथ शेयर किया था, बहुत लोगों ने मेरी वीडियो को पसंद की, तो मैं आज आपके साथ ये बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी पनीर के साथ लेके आई हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। पहले हम कुछ मसालों को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच साबुत धनिया लिया है, दो से तीन हरी इलायची, एक आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, चार सूखी हुई लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने नॉर्मल ज़ीरा लिया है। इसे हम थोड़ा सा पहले ड्राई रोस्ट कर लेंगे ताकि जो हमारे मसालों की खुशबू अच्छे से रिलीज़ हो जाए, हमारे मसाले एकदम अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाए। तो दो से तीन मिनट मैंने अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लिया। इसका हम दरदरा पाउडर बना लेंगे। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें आप अपने हिसाब से तेल ऐड कर लीजिएगा। मैंने दो बड़े चम्मच के करीब तेल ऐड कर दिया है। अगर आपके पास बटर हो तो एक क्यूब बटर ऐड कर लीजिएगा, मेरे पास इस टाइम पे नहीं थी। एक मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया जिसे मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया, बारीक पेस्ट बना लिया, इसे ऐड कर देंगे। प्याज को हम एक से दो मिनट अच्छे से यहाँ पे फ्राई करना है, भूनना है ताकि इसका जो कच्चा स्मेल है वो निकल जाए और प्याज की अच्छी से खुशबू रिलीज़ हो जाए। जब प्याज हमारा अच्छा सा भुन जाएगा तो एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसे भी हम तब तक भुनेंगे जब तक इसका कच्चा पन्ना निकल जाए। तो इसे भी कुछ सेकंड के लिए हम भूनने के बाद इसमें हम अब जो है हमारा प्याज भी बहुत अच्छा सा भुन चुका है, अदरक लहसुन भी भुन चुका है। एक छोटे चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा पहले पानी ऐड कर देंगे, उसके बाद ही हम इसमें मसाले अपने ऐड करेंगे। तो नमक को मिक्स कर दिया है मैंने, थोड़ा सा यहाँ पे पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो नीचे से जले नहीं। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने जो मसाले को ड्राई रोस्ट करके रखा था, उसे ग्राइंड करके रखा था, इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड कर देंगे। और मसाले को मैंने देखिए बहुत ज़्यादा फाइन नहीं किया है, हल्का सा दरदरा ही रखा है। इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए इसे इसे भी हम अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। और जब ये हमारा मसाला भून जाएगा तो इसके बाद हम इसमें अपनी दही को ऐड करेंगे। देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छा सा भून चुका है, तेल भी अच्छे से सेपरेट होने लगा है। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप दही लिया है। दही को पहले अच्छे से फेंट लीजिएगा, उसके बाद ही यूज़ कीजिएगा। और दही जो ये मैंने लिया है ये खट्टी वाली दही नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल दही। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके भी हमें अच्छे से भुनाई करनी है। जब तक हमारा तेल सेपरेट ना हो जाए तब तक इसे हमें भूनना है। दो से तीन मिनट लगेगा इसे भूनने में। तो देखिए बहुत अच्छा सा ये भून चुका है, तेल भी सेपरेट होने लगा है। तो यहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से इसकी भुनाई कर ली है, तेल भी सेपरेट हो गया है। तो यहाँ इस तो अब इस पॉइंट पे मैंने दस पीस काजू लिया था, जिसका मैंने थोड़ा सा दूध के साथ अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लिया है, इसे ऐड कर देंगे। और इसकी बहुत ही ग्रेवी, रिच ग्रेवी बन के तैयार होती है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसे भी मैंने भून लिया है, तेल सेपरेट हो गया है। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैंने फ्रेश क्रीम ली है, अमूल फ्रेश क्रीम, इसे ऐड कर देंगे। और अगर आपके पास अमूल फ्रेश क्रीम ना हो तो आप सिंपली दूध की जो मलाई होती है, जो दूध उबालते हैं वो भी मलाई जो बनती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें अपने पनीर को ऐड कर देंगे।
अब यहाँ पे मैंने जो पनीर ऐड किया है, यहाँ पे मेरी जो क्लिप है वो मिस हो गई है। तो यहाँ पे मैंने सिंपली क्यूब में पनीर को कट करके रखा। आप अपने हिसाब से जितने बड़े छोटे चाहें इस तरह से कट करके इसमें ऐड कर दीजिएगा। और यहाँ पे पनीर ऐड करने के बाद एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी और एक छोटा चम्मच यहाँ पे हम गरम मसाला ऐड कर देंगे और ग्रेवी के हिसाब से हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा इस डिश में ग्रेवी नहीं रहती, इसीलिए मैंने आधे कट छोटी कटोरी इसमें पानी ऐड कर दिया है, लगभग हाफ़ कप के करीब। तो इसे अच्छे से पहले हम मिक्स कर लेंगे और लगभग सात से आठ मिनट के लिए इसे हम कवर कर लेंगे। बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम कवर करके पका लेंगे। वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चैनल पर ना तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। देखिए हमारा सात से आठ मिनट कंप्लीट हो गया है। कितनी अच्छी हमारी Paneer Makhni Handi बन के तैयार है। आप चाहें तो सिंपली इसे इसी तरह से सर्व कर सकते हैं, मगर इसके टेस्ट को और इन्हेंस करने के लिए मैंने इसके लिए एक तड़का बनाया है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे देखिए हमारा पनीर एकदम सॉफ्ट बना है। और इसी पॉइंट पे मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया की पत्ती ऐड कर दिया है। इससे हमारा Paneer Makhni Handi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा, फ्लेवरफुल हो जाएगा। तो चलिए आप फटाफट से अपने Paneer Makhni Handi के लिए एक तड़का तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ एक मैंने गैस पे पैन चढ़ाया है, इसमें एक बड़ा चम्मच तेल ऐड कर देंगे, रिफाइंड तेल। यहाँ पे मैंने थोड़े से क्यूब में कटे हुए टमाटर और क्यूब में कटे हुए शिमला मिर्च लिया है, दो तीन हरी मिर्च लिया है। इस तरह से हम इसे एक से दो मिनट पका लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे इसे Paneer Makhni Handi में इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। इससे हमारे जो Paneer Makhni Handi का टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। सुपर टेस्टी, सुपर डिलीशियस हमारा Paneer Makhni Handi बन के तैयार है। अब इसे हम एक मिक्स दे देंगे। सेम रेसिपी मैंने चिकन के साथ भी अब मैं वीडियो अपलोड की है, आप चाहें तो वो भी बना सकते हैं, उसे भी ट्राई कर सकते हैं। तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ज़रूर से देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर ना तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलती हूँ, इंशाअल्लाह फिर लौट के आऊँगी एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।